सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपकी हिंदी कक्षा में। तो हिंदी में हमने शाम की सैर यहाँ तक हम रिवाइज़ कर चुके हैं क्योंकि ये हमारे एग्ज़ाम्स में आने वाला है। उसके बाद हमने खरगोश, ये कविता भी हम छुट्टियों से पहले कर चुके थे। तो इसमें हमारा सिर्फ एक पेज रह गया था जिसको आज हम करेंगे। यहाँ तक हम कर चुके थे पेज नंबर थर्टी तक, जिसमें आपको सब्जियों के सब्जियों में रंग भरने थे और हमने कॉपी में भी सब्जियों के नाम लिखे थे। तो आज हम करेंगे पेज नंबर थर्टी वन। इसमें लिखा है, दिए गए शब्दों को बोलिए, जिन शब्द में जिस अक्षर, अक्षर की आवाज़ आती है उसे उस अक्षर के सामने लिखिए। तो इसमें आपको लिखना है, जैसे कि यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं, पहले इन्हें पढ़ेंगे। चिड़िया, घोंसला, दाना दाना, चींटी चींटी, घर, दही दही। तो इसमें आपको देखना है च, घ और द. तो इन अक्षरों में, इन शब्दों में जहाँ पे च की आवाज़ आ रही है वो शब्द आपको इनके सामने लिखने हैं। जैसे कि चिड़िया, चिड़िया, च की आवाज़ आ रही है इसमें, देखो च अक्षर भी है तो चिड़िया यहाँ लिखेंगे। उसके बाद घोंसला, घोंसला, तो घोंसला में घ की आवाज़ आ रही है और घ लिखा भी है इसमें, तो घोंसला यहाँ लिखेंगे। इसी तरह से बाकी ये चार शब्दों को भी पढ़ना है और उन्हें उनके आगे लिखना है जिसकी आवाज़ जिसमें आ रही है। क्वेश्चन नंबर टू, अध्यापिका जो अक्षर बोले उन्हें रेत थाल पर बनाइए, उसके बाद उन्हें कॉपी में लिखिए। इन अक्षरों के, इन अक्षरों को नीचे भी लिखिए। कुछ अक्षर दे रखे हैं यहाँ पे, ये अक्षर आपको आपकी घर में ये एक्टिविटी है, कोई रेत की थाल या फिर किसी बड़ी सी ट्रे में आप चावल, आटा, बेसन, दाल, कुछ भी चीज़ें डालकर फैला देंगे, ठीक है। फिर उस पर लिखेंगे भ, किस तरह से, इस तरह से, जैसे कि इस एक्टिविटी में सी लिखा हुआ है, नमक फैला के किसी ट्रे में और उस पर फिंगर से फ्री। आप जैसे उस पर कोई भी दाल चावल मम्मा कर देंगे किसी भी बड़ी सी ट्रे में, तो आपको ऐसे करके उस पर ड्रॉ करना है। आप लेकिन सी ड्रॉ नहीं करेंगे, क्या ड्रॉ करेंगे, जैसे कि इस पेज में दे रखा, इस पेज में आपको जो शब्द अक्षर दे रखे हैं, जैसे कि भ, त, घ, ई, ओ, उ, द, तो ये सब अक्षर आपको अपनी रेत थाल पे जो भी आप ट्रे में लेंगे इस चीज़ उसमें लिखना है। इस तरह से देखो।
आपको लिखना है उसमें जैसे कि भ, ठीक है? तो आप फिंगर से लिखेंगे तो इसमें जैसे सी बना हुआ उसकी जगह पे आपका भ बन के आ जाएगा। और कौन, और जैसे कि आपको लिखना है त, ठीक है? ये मैम फिंगर से लिख रही है इसलिए प्रॉपर नहीं आ रहा, आप प्रॉपर फॉर्मेशन बनाएँगे, ठीक है? त और घ, ठीक है? तो इस तरह से लिख के मुझे सारे अक्षरों की फ़ोटो सेंड करेंगे आप लोग। और उसके बाद जब आप वो रेत थाल पे बना लेंगे, उसके बाद ये अक्षर आपको आपकी नोटबुक में सिंपली लिखने हैं, ठीक है? आप दो दो बार भी लिख सकते हैं। तो लिख के आप मुझे ये काम सेंड करेंगे, ठीक है? तो ये आपको रेत थाल पे भी करना है, बुक में भी लिखना है, प्लस आपकी नोटबुक में भी लिखना है। तो हिंदी में आज का इतना ही काम है। Till then bye bye, have a nice day.